बहुत बहुत स्वागत है आपका, जैसा कि देख पा रहे हैं जीरन टॉपिक। ये एक स्पेशल टॉपिक होता है वर्ब का और इस स्पेशल टॉपिक को हम आपको पढ़ाने आ चुके हैं। तो चलिए देखते हैं भाई क्या है ये स्पेशल टॉपिक और इस स्पेशल टॉपिक में ऐसा क्या है जो इसे वर्ब का स्पेशल टॉपिक माना जाता है। तो सबसे पहले बता दें, स्पेशल टाइप्स ऑफ वर्ब होती हैं आपकी तीन, जिनका नाम क्या है, जिनका नाम है आपका भाई जीरन नाम है, जीरन, पार्टिसिपल और इन्फिनेटिव। लेकिन यहाँ पर जो डिस्कशन होने वाला है वो केवल और केवल जीरन पर होने वाला है, इस बात को ध्यान रखना है। जो डिस्कशन होने वाला है वो केवल और केवल जीरन पर होने वाला है। इसके बाद पार्टिसिपल और इन्फिनेटिव पे हम डिस्कशन करेंगे। तो आइए सीखते हैं क्या है ये जीरन। सबसे पहले देखते हैं भाई क्या है ये जीरन। अब देखो जीरन का मतलब क्या होता है, जीरन का मतलब क्या होता है, जीरन का मतलब होता है वर्ब की आईएनजी फॉर्म। पहले इस बात को अच्छे से बैठा लीजिए, जब वर्ब की आईएनजी फॉर्म होती तो वो क्या बन जाती, जीरंड हो जाती। यानी गो आपका जीरंड नहीं होगा। जब इसे हम क्या लिखेंगे, गोइंग लिखेंगे, तब ये आपका क्या हो जाएगा, जीरंड हो जाएगा, ठीक है। और एक बात और, ऐसा नहीं कि कहीं पर आपको गोइंग मिल जाता है तो वो जीरंड बन गई ना। जब आपकी ये आईएनजी फॉर्म कैसे काम करे, नाउन का काम करे, नाउन की जगह पर आकर लग जाए। जैसे कैसे, जैसे हम बात करें राम गोज, इस सेंटेंस में क्या है, इस सेंटेंस में आप देख पा रहे हैं कि भाई यहाँ पर राम जो है नाउन है, मतलब ऐसी जगहों पर अगर कोई लगता है तब आपका क्या होता है, तब वो आईएनजी आपकी जीरंड बनेगी, ठीक है, ध्यान रखना ये। वर्ब की आईएनजी फॉर्म जब नाउन का काम करे, मतलब ये नाउन के तरीके काम करने लगे, ठीक है। अब देखिए वर्ब की आईएनजी फॉर्म कैसे काम करे, नाउन के तरीके। अब देखो यहाँ पर क्या है, स्मोकिंग किल्स। अगर हम चाहें तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं राम, और राम के बाद क्या लिख सकते हैं, राम के बाद लिख सकते हैं किल्स। अगर हम चाहें तो इस सेंटेंस को ऐसे भी लिख सकते हैं राम किल्स। और देखो ये राम आपका क्या है, सब्जेक्ट, यानी ये नाउन के तरीके काम कर रहा है। और यहाँ पर देखो स्मोकिंग आ गया, तो ये भी सब्जेक्ट की जगह आ गया, मतलब नाउन के तरीके काम कर रहा है। तो ये कहलाया आपका जीरन, ठीक है। ये क्या कहलाया, ये कहलाया आपका जीरन। तो ये एक बात याद रखिएगा, जब कभी भी वर्ब उसकी आईएनजी फॉर्म कैसे काम करे, वर्ब की आईएनजी फॉर्म नाउन के तरीके काम करे, तो वो कहलाती है आपकी क्या जीरन। बिल्कुल। अब देखो जीरन के बाद जीरन कैसे कैसे काम कर सकते हैं भाई, नाउन कहां कहां पर काम कर सकता है, तो सब्जेक्ट के तरीके एज अ डूअर काम कर सकता है। कैसे डूअर काम कर सकता है, ऐसे काम कर सकता है जैसे हम बात करें क्या, जैसे हम बात करें यहां पर देखिए स्मोकिंग किल्स, राइटिंग is, यानी यहाँ पर देखिए इसके पहले आ रहा है तो मतलब ये डूअर है, काम को करने वाला है, नाउन है, सब्जेक्ट है। Writing is an exchange of ideas, जो राइटिंग है वो भी क्या, क्या है, एक एक्सचेंज है, आइडिया का आदान प्रदान है, आइडिया का एक्सचेंज है, इधर से उधर हम भेजते हैं राइटिंग को, ठीक है, राइटिंग के थ्रू अपने आइडियाज को इधर से उधर भेजते हैं।
और gerund को डायरेक्ट ऑब्जेक्ट के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे तुमने क्या कहा, I love reading, हमें क्या पसंद है? हमें रीडिंग करना पसंद है। I like singing, हमें क्या पसंद है? हमें गाना पसंद है। तो यहाँ पर देखो I live और ये आई, यहाँ पर लिख सकते हो I love और बसंती। आपने क्या किया, यहाँ पर लिख दिया I love बसंती। और बसंती कौन है जी? बसंती है तुम्हारी नाउन। कौन है? नाउन। तो नाउन की जगह पे हमने क्या लगा दिया? रीडिंग। तो देखो यहाँ पर यूज़ हो गया, ठीक है। तो जहाँ जहाँ पे नाउन यूज़ हो सकता है वहाँ पर वर्ब की आईएनजी फॉर्म यूज़ हो सकती है, ठीक है। I like cricket, अब क्रिकेट की जगह पे आपने आईएनजी लगा दिया, तो ठीक है। जहाँ पे आप नाउन लगा सकते हो वहाँ पर आप क्या लगा सकते हो? वर्ब की आईएनजी फॉर्म लगा सकते हो। अगला देखें, आफ्टर प्रपोजिशन। अब प्रपोजिशन के बाद भी हम वर्ब की आईएनजी फॉर्म लगाते, क्यों लगाते? जैसे आइए देख लेते। जैसे हमने कहा he is with Ram, किसके साथ है भाई? He is with किसके साथ? He is with Ram, वो राम के साथ है। हमने क्या लिख दिया? हमने लिख दिया he is with Ram, तो वो किसके साथ है? राम के साथ। और विद के बाद भाई कौन आ रहा है? विद के बाद आ रहा है आपका राम। विद के बाद कौन आ रहा है? विद के बाद आ रहा है राम। और राम कौन है? राम आपके नाउन है, मतलब विद के बाद भी हम आईएनजी लगा सकते हैं। इसीलिए बोला जाता है कि भाई प्रेपोजिशन के बाद वर्ब की आईएनजी फॉर्म gerund यूज़ करते हैं। तो जहाँ जहाँ नाउन लगा सकते हैं वहाँ वहाँ gerund लगा सकते हैं। इस बात को एकदम याद रखा जाए। gerund क्या हुई? एक बात बताइए, gerund वर्ब की आईएनजी फॉर्म है, नाउन के तरीके काम करती है। जहाँ जहाँ नाउन लग सकता है वहाँ वहाँ वर्ब की आईएनजी फॉर्म लग सकती है। इतनी बात आपको क्या करना है, ध्यान रखना है। अगले पे चलते, अब ये बिल्कुल रट डालिए, ये ऐसी वर्ब है जिनके बाद हमेशा वर्ब की आईएनजी फॉर्म आएगी। इस बात को भैया हमेशा रट डालिए आप। Avoid, miss, mind, enjoy, deny, consider, ठीक है, इनको एकदम से आप क्या करिए, इनको रट डालिए, ठीक है, इनको रट डालिए। और इनके बाद हमेशा क्या होता है, इनके बाद हमेशा हमेशा क्या आएगा, हमेशा आएगा आईएनजी फॉर्म। अवॉइड, अवॉइड हो गया आपका, मिस हो गया, माइंड हो गया, एंजॉय हो गया, तो ये क्या हो गए, ये हो गए अमे, क्या हो गए, A double M, A double M हो गए, और क्या हो गया ई, तो ये हो गए आपके क्या अमे, ठीक है। और ये आपका क्या हो गया, डीसी, क्या हो गया, डीसी, ठीक है। तो एम ए डीसी याद रखो, इसको क्या याद रखो, एम ए डीसी, ठीक है, ठीक है। ये आपका क्या है, ये ऐसे याद रखो, एम ए से हो गया अवॉइड, एम से हो गया मिस, एम से हो गया माइंड, ई से हो गया एंजॉय, डी से हो गया डिनाई, सी से हो गया आपका कंसीडर। तो ये आपके जो टर्म है ये हमेशा क्या होती है, ये हमेशा हमेशा याद रखिए, हमेशा इनके बाद आईएनजी फॉर्म आएगी, जिसे हम जेरंडियल फॉर्म करते हैं। Avoid, miss, mind, enjoy, deny, consider, इनके बाद आईएनजी आएगी। आइए देखते हैं। Avoid, why did, uh, why did he avoid answering her question? If we focus on the sentence, avoid के बाद आपकी कौन सी फॉर्म आई, आईएनजी, और इसे हम गलत नहीं करेंगे, यह बिल्कुल क्या है, सही है, ठीक है।
If you focus on the second sentence, I don't mind, mind के बाद आप देख पा रहे हैं I N G, I don't mind waiting for a minute, minute मतलब मुझे बुरा नहीं लगता कि मैं थोड़ी देर के लिए क्या, I don't mind, अब मैं नहीं बुरा मानता हूं कि मैं कुछ समय के लिए इंतजार करता हूं, ठीक है, इसका कोई फर्क नहीं पड़ता, I don't mind waiting, ठीक है, थोड़े समय के लिए इंतजार अगर करता हूं तो मुझे बिल्कुल बुरा नहीं लगता, मैं बिल्कुल गलत नहीं मानता। I wouldn't consider doing anything. Sentence है I would not consider doing it, और I have told you when we have consider, after that we always make verb ing form. तो wouldn't consider is the right here, ये बिल्कुल आपका क्या हो जाता है, सही हो जाता है। तो यहां पर आप देख पा रहे हैं क्या है, अवॉइड, अवॉइड के बाद आईएनजी आती, मिस, मिस के बाद आईएनजी आती, माइंड, माइंड के बाद आईएनजी आती, एंजॉय, एंजॉय के बाद आईएनजी आती, डिनाई, डिनाई के बाद आईएनजी आती, और कंसीडर इसके बाद भी आईएनजी आती। इस बात का हमेशा याद रखो, अम्मे डीसी कैसे याद रखोगे, अम्मा डीसी, अम्मा डीसी कैसे याद रखोगे, अम्मा डीसी, ठीक है, अम्मा डीसी, ठीक है, ये याद रखोगे। इनके बाद हमेशा क्या होता है, इनके बाद हमेशा आईएनजी आती है, अम्मा डीसी, अम्मा डीसी, अम्मा डीसी, अम्मा डीसी, अम्मा डीसी, ऐसे याद रखो, अम्मा डीसी, ठीक है। तो ऐसे याद रखोगे तो हमेशा याद रहेगा अम्मा डीसी, ठीक है, ए एम एम में डीसी, एम डीसी, ठीक है, एम डीसी, ऐसे याद रखो, एम डीसी, ठीक है, मैं क्या हूं, डीसी हूं, ठीक है, ऐसे याद रखो, एम डीसी, ठीक है। इनके बाद हमेशा आईएनजी फॉर्म याद रहेगी, हमेशा याद रखना इसको। अगला देखिए, love like hate dislike prefer, इनके बाद इंफिनिटिव भी आ जाता है, love like hate dislike prefer, इनके बाद आईएनजी भी आ जाता है। जब कभी भी इनके बाद आईएनजी आए तो पक्का समझ लेना हम हॉबी की बात कर रहे हैं, प्रेफरेंसेस देने की बात कर रहे हैं। When we have ING, when love like hate dislike prefer is given, और उसके बाद वर्ब की आईएनजी फॉर्म आती तो समझ जाना we are talking about hobby और प्रेफरेंसेस। किसकी बात कर रहे हैं, हॉबी की बात कर रहे हैं या प्रेफरेंसेस की बात कर रहे हैं। और अगर टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ रही तो मतलब प्रेजेंट में चल रही बात की बात कर रहे हैं। जैसे I love to dance with her, कोई लड़की है वहां पर, I love to dance with her मतलब मुझे अच्छा लगता है उसके साथ डांस करना, ठीक है। पार्टी चल रही है, पार्टी में कोई लड़की है, कोई सुनीता है, कोई मुनीता है, कोई विनीता है, ठीक है, उनके साथ आप क्या, I love to dance her मतलब उसके साथ हमें डांस करना क्या है, लव मतलब मुझे अच्छा लगता है, ठीक है, I like. लेकिन I love dancing with her, तो यहां पर आपका क्या हो गया, ये जो है ये हॉबी हो गई कि उसी के साथ डांस करना आपको अच्छा लगता है। तो टू डांस प्रेजेंट के सिनेरियो को डिफाइन करता है और डांसिंग आपका क्या होता है, ये आपकी हॉबी और प्रेफरेंसेस को डिफाइन करता है। अब क्यों आईएनजी लगी ये भी बता दें। I love cricket होता है, क्रिकेट क्या है, नाउन, तो नाउन लग गया तो आईएनजी लग सकती है, जहां पर नाउन आ सकता है वहां पे gerund आ सकता है। तो I love dancing with her, जब love like hate dislike prefer के बाद वर्ब की आईएनजी आती है तो हमेशा याद रखना हॉबी की बात होती, और जब कभी भी टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती तो मतलब प्रेजेंट के सिचुएशन की बात है, ठीक है, वो बात होती है, ऐसे आप याद रखिए।
जैसे I hate to talk to her, ठीक है, तो I hate, ये प्रेजेंट की बात हो गई कि मतलब कोई प्रेजेंट का सिनेरियो है भाई, उससे बात करना हमको अच्छा नहीं लगता। I hate talking to her, तो ये क्या मतलब हो गया, इसका मतलब हो गया कि भाई तुम उससे बात करना बिल्कुल पसंद ही नहीं करते, पहले का भी मैटर क्या हो गया, इन्वॉल्व हो गया, आपने प्रेफरेंस देना शुरू कर दिया। तो ऐसे इनको याद रखना है। इनके बाद आईएनजी भी आएगी और इनके बाद, अ, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भी आएगी। ये आपको देखना पड़ेगा कि हॉबी बता रहे कि प्रेजेंट में चल रही बात की बात हो रही, ठीक है। प्रीपोजिशन के बाद हमेशा वर्ब की आईएनजी फॉर्म आती। I tell you reason, because preposition के बाद नाउन आता है, हमने पहले ही बताया, that's why we use after preposition noun. जैसे हमने क्या कहा, जैसे हमने कहा आई गो फॉर, क्या दे दिया गया, आई गो फॉर, अब वॉक नहीं होगा, फॉर के बाद क्या होगा, वॉकिंग। आई गो फॉर क्या हो जाएगा, वॉकिंग हो जाएगा, मतलब मैं टहलने क्या करता हूं, टहलने जाता हूं। तो यहां पर क्या हो गया, यहां पर देखिए गो फॉर वॉकिंग हो गया। क्यों हो गया, रीजन, because preposition के बाद वर्ब की कौन सी फॉर्म आती है, हमेशा आईएनजी फॉर्म आती है, ठीक है। अब देखिए ये यहाँ पे कुछ वर्ब हैं जहां, जिनके बाद वर्ब की आईएनजी फॉर्म भी आती और टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भी आती, ठीक है। सबके मतलब अलग-अलग हो जाते हैं, मतलब अलग-अलग हो जाते हैं। स्टॉप के बाद वर्ब की आईएनजी फॉर्म भी आ सकती है, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भी आ सकती है। रिमेंबर फॉरगेट के साथ भी वही चलता है, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भी आ सकती है, आईएनजी भी आ सकती है। ट्राई के बाद भी वही चलता है, सजेस्ट के बाद भी वही चलता है, फील लाइक के बाद भी वही चलता है, बिगिन के बाद भी वही चलता है, कंटिन्यू, लाइक एंड स्टार्ट, इन सब के साथ वर्ब की आईएनजी भी आ सकती, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भी आ सकती। अब देखना पड़ेगा कि what is basic difference, क्या डिफरेंस है इनमें। तो देखिए सबसे पहले आप देख पा रहे हैं I stopped smoking. अब स्टॉप्ड के बाद आईएनजी आया तो इसका मतलब हो गया मैंने धूम्रपान करना बंद कर दिया। क्या कर दिया, मैंने धूम्रपान करना बंद कर दिया, मतलब मैंने धूम्रपान करना छोड़ दिया। I stopped smoking, I stopped dancing, I stopped singing, ये सब काम बंद कर दिए हमने। लेकिन जैसे ही सेंटेंस आपका बदलता है और कहते हैं I stopped to smoke, तो इसका मतलब क्या हो गया, मैं धूम्रपान करने के लिए रुका। मतलब ये आपका करंट की बात होने लगी, I stopped to smoke, मैं धूम्रपान करने के लिए रुका। या कभी-कभी क्या होता है, suppose that, uh, you are smoking and your father is coming and, uh, you have seen your father and just you stopped to smoke, current की बात हो गई, प्रेजेंट के सिनेरियो की बात हो गई, पापा जैसे आई आपने धूम्रपान करना बंद कर दिया। तो इन्फिनेटिव अगर आ रहा है तो प्रेजेंट के सिनेरियो की बात होने लगती है, मतलब तुरंत की बात होने लगती है। और जब I N G आता है तो आपको पता होगा भाई कि वो आपका क्या होता है कि वो आपने बंद कर दिया, प्रीवियस बात भी हो रही है यहां पर।
I forgot to go there, मैं वहाँ जाना क्या है, मैं वहाँ जाना भूल गया, प्रेजेंट की बात है। जैसे मान लिया मैंने क्या कहा, जैसे कहा कि आज फलाने के यहाँ पार्टी थी, अब किसी ने कहा भाई फलाने के यहाँ गए थे, अरे नहीं यार I forgot to go there, present की बात, सामने बात हो रही थी, आपने कहा I forgot to go there, लेकिन आप जैसे ही बोलते हो I forgot going there, I forgot going there, तो इसका मतलब है अब आप यही भूल गए कि वहाँ कैसे जाना है। मान लो आपको लखनऊ जाना है तो you don't know कि पहले हमको कहाँ जाना है, पहले, अ, अ, रेलवे स्टेशन जाने के लिए हमको कहाँ से गाड़ी पकड़नी पड़ेगी, वहाँ पहुँच गए तो अब कपूरथला जाने, तो कपूरथला जाने के लिए क्या क्या करना पड़ेगा। You forgot the way, तुम भूल गए क्या कि कै-, वहाँ कैसे जाना है। तो फॉरगॉट के बाद अगर आईएनजी आ गई तो आप वे भूल गए, मेथड भूल गए, ये बताता है फॉरगॉट के बाद ING. I remember going there, I remember going there, जैसे मान लो आप नैनीताल गए और वो आपको याद आ रहा है तो आप बोलोगे I remember going there, मैं वहाँ जाना, मैं याद करता हूँ वहाँ जाना। लेकिन I remember to go there, ठीक है, यानी मुझे याद है वहाँ जाना। जैसे किसी ने क्या कहा, फलाने के यहाँ भाई पार्टी है, तो I forgot to go there मतलब मैं भूल गया, और I remember to go there, yes yes मुझे याद है वहाँ जाना है, ठीक है। तो प्रेजेंट की बात कर रहे हो तो इन्फिनिटिव, और पहले की बात कर रहे हो तो आपका gerund इन वाले सेंटेंसेस में जहाँ पर दोनों लग सकते हैं, आईएनजी भी लग सकती, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भी लग सकती, ऐसे सेंटेंसेस में टू लग रहा है तो प्रेजेंट की बात होती है और आईएनजी लग रहा है तो प्रीवियस की बात होती है, पहले से चली आ रही बात के बारे में हम बात करते हैं। ये बात हमेशा अपने दिमाग में रखिएगा, ठीक है। अब देखिए अगला है आपका, अगला देखते क्या है, अगला सेंटेंस है आपका I like to go there. तो I like to go there मतलब मैं क्या करूँगा, I would like to go वाली फीलिंग है यहाँ पर, ठीक है। I like to go there, ठीक है। प्र-, तुरंत जैसे तुमने क्या कहा, जैसे वहाँ भाई कौन जाएगा, तो किसी ने कहा I like to go, मैं जाना चाहूँगा, I would like to go, मैं जाना चाहूँगा, ठीक है, वो वाली फीलिंग होती है I like to go. और I like going मतलब मुझे जाना वहाँ क्या अच्छा लगता है, ठीक है, I like going there. नानी के घर है, yes I like going there. और I like to make food मतलब कई लोगों से पूछा गया कौन खाना बनाएगा, तुमने कहा I like to, तो प्रेजेंट सिनेरियो है तो टू गो, और आपका क्या चली गई बात है, आ रही बात है, पहले वाली बात है, तो उस कंडीशन पे जैसे नानी के यहाँ गए, कई बार गए, अब किसी ने पूछा भाई वहाँ जाना चाहिए, yes yes I like going, तो आपने पूरा कनेक्ट करके बताया, ठीक है। I started to work और I started working में कोई अंतर नहीं, एक ही बात है, दोनों सेम है, ठीक है। सजेस्ट के साथ हमेशा कंफ्यूजन आता है। देखो सजेस्ट के बाद हम कभी भी टू नहीं लगाते, सजेस्ट के बाद या तो वर्ब की आईएनजी फॉर्म लगाते या तो ऐसे छोड़ देते, ठीक है। लेकिन एक सेंटेंस जब डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाते तो इसको याद कर लो, अगर सजेस्ट के सेंटेंस में शुड दिया है बाद में तो टू लगता है, बाकी केसों में सजेस्ट के साथ टू नहीं लगता है, ये बात आपको याद रखनी पड़ेगी। सजेस्ट के साथ वर्ब की आईएनजी आती है, ठीक है, आ सकती है, और सजेस्ट के साथ कभी टू नहीं आता, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। लेकिन एक सेंटेंस होता है जहां पर हम सजेस्ट के बाद शुड लेकर आते हैं, वहां पर हम टू लगाते हैं। इतनी बातें आपको याद रखनी पड़ेंगी। I think gerund का एक कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा, जहां पर दोनों लग सकती, वर्ब की आईएनजी फॉर्म भी लग सकती और जहां पर आईएनजी और टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लग सकती। तो टू हमेशा प्रेजेंट को बताता है और आईएनजी चली आ रही बातों को बताता है। बस यही आपको क्या करना है, ध्यान रखना है। बस अभी के लिए इतना ही, अच्छे से एंजॉय करिएगा। Thanks for watching, बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब करा है तो बहुत बहुत धन्यवाद।